सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर। जैसे कि स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं कि आज 21 फरवरी 2023 इंग्लिश का पेपर हुआ मेरे बच्चों, एंड उस इंग्लिश के पेपर में कुछ मिस्टेक्स हुई हैं। अभी तक कोई Official Update नहीं था कि क्या वो मिस्टेक सही है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं बच्चों कि अब Maharashtra Board ने एक प्रकटन, एक Circular जारी किया हुआ है Maharashtra State Board of Secondary and Higher Secondary Education इस पर्टिकुलर वेबसाइट के ऊपर, जो कि आपको पता है कि Maharashtra Board का ऑफिशियल वेबसाइट है। एंड स्टूडेंट्स जब आप इस पे जाएंगे तो आपको यहां पर सबसे जो फर्स्ट ऑप्शन है प्रकटन बारहवीं इंग्रजी विषयांचा प्रश्न पत्रिके बाबत, तो इसके रिगार्डिंग एक Circular जारी किया गया है। और Circular में अगर आप उसको ओपन करेंगे तो बहुत क्लियरली लिखा है मेरे प्यारे बच्चों कि Circular के अंदर जो फरवरी मार्च 2023 का जो एग्जामिनेशन हो रहा है, इस एग्जामिनेशन में जो आज इंग्लिश का पेपर हुआ उसमें कुछ मिस्टेक्स थी एंड उसके रिगार्डिंग एक प्रकटन जारी किया गया, एक Circular जारी किया गया है। Circular में बहुत क्लियरली लिखा हुआ है कि महाराष्ट्र के नौ विभागों में ये एग्जाम हो रहे हैं मार्च, फरवरी मार्च 2023 का। वो नौ विभाग कौन से हैं? पुणे, नागपुर, औरंगाबाद, मुंबई, कोल्हापुर, अमरावती, नासिक, लातूर एंड कोकण। एंड इन सारे नौ विभागों में जो Question Paper आज बच्चों को मिला था उसमें कुछ मिस्टेक्स थी। एंड जब ये बात आला अधिकारी तक, या जिसे हम बोल सकते हैं कि जो टॉप लेवल डिपार्टमेंट के लोग हैं, जैसे चीफ मॉडर हो गए, कंट्रोलर ऑफ द एग्जामिनेशन हो गए या सब्जेक्ट एक्सपर्ट हो गए, जब इनकी यहां तक बात पहुंची तो नॉर्मली होता क्या है, एक मीटिंग रखी जाती है सब्जेक्ट होने के बाद, लेकिन ये मीटिंग नहीं हो पाई। इसका रीजन ये था कि जो टीचर्स की स्ट्राइक है, टीचर की कुछ स्ट्राइक हो रही है जिसकी वजह से मीटिंग नहीं हो पाई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मीटिंग नहीं होगी, आगे इन फ्यूचर ये मीटिंग रखी जाएगी एंड मीटिंग रखने के बाद कुछ नियम कानून बताए जाए, बनाए जाएंगे एंड उस नियम कानून में जो स्टूडेंट्स होंगे उनको प्रॉपर न्याय दिया जाएगा, प्रॉपर जस्टिस दिया जाएगा। इसलिए आप थोड़ा भी घबराएं ना। आप सभी को पता है जो आपका 3A, 3B and 3C जो भी था, A3 जो भी जो भी हमारे पास क्वेश्चंस थे, जो ती, दो दो मार्क के तीन क्वेश्चंस जो उसमें मिस्टेक्स थी, राइट। एंड नॉर्मली होता क्या है स्टूडेंट्स, जब कभी भी कोई भी क्वेश्चन रॉन्ग होता है उसमें मिस्टेक्स होती हैं, तो अभी तक के नियम कानून के अनुसार अगर आप उसे अटेम्प्ट करते हो तो आपको फुल मार्क्स मिलता है, लेकिन अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया तो फुल मार्क्स नहीं मिलेगा। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूं, जब ये मीटिंग होगी तो इस मीटिंग के बाद आपको रियलिटी में मालूम पड़ जाएगा कि हो सकता है इस मीटिंग के अंदर ये भी बता दे कि भाई बोर्ड के हर एक स्टूडेंट्स को ये छह मार्क्स दे देते हैं क्योंकि ये बोर्ड की गलती है, Maharashtra Board की गलती है, या हो सकता है कि जिन्होंने अटेम्प्ट किया उन्हीं को मिले। बट इन चीजों के लिए जो Circular होगा वो मीटिंग के बाद ही बनेगा, तब तक आपको इंतजार करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। एंड I hope कि ये जानकारी सबको पसंद आई होगी। Thank you so much students.